तो दोस्तों इस स्क्रीन में एक वीडियो दिखाए दे रहा होगा दोस्तों अभी इस तरह का वीडियो बहुत ज्यादा वायरल है दोस्तों बहुत ज्यादा लाइक्स बहुत ज्यादा व्यूज इसमें मिलियन व्यूज आता है दोस्तों चलिए दोस्तों अगर आप इस तरह करना चाहते हैं और अपने टिक्टोक एकाउंट में इस तरह का वीडियो अपलोड करना चाहते हैं दोस्तों इस तरह का वीडियो को पुरा दिखेगा दोस्तों और इस तरह का वीडियो अगर क्रियाट करना चाहते हैं दोस्तों इस वीडियो का आपको पुरा देखना होगा करना होगा इस वीडियो में हम स्टेप बाइ स्टेप बताएंगे कि आपको क्या क्या करना होगा इसमें तो चलिए दोस्तों इस तरह का वीडियो क्रेट करने के लिए क्या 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 करना होगा दोस्तों दिखाते हैं तो दोस्तों एक एप्लिकेशन का जूरत पढ़ेगा उस एप्लीकेशन का link description में दे दूँगा दोस्तों और अगर आप प्लेश्टोर से download करना चाहते तो वहाँ से भी आप download कर सकते हैं देख सकते हैं दोस्तों यह focus video is इस video मतलब इस application का link description में दे दूँगा वहाँ से download कर लिजिए तो दोस्तों इस application को download कर लेने के बाद दोस्तो इसको open करना होगा दोस्तो तो दोस्तो कुछ इस तरह interface खुल के आ जाएगा आपके सामने दोस्तो application open करने के बाद इस तरह कुछ देखने को मिलेगा तो देख सकते हैं दोस्तो यह वाला जो है इस पर click कर देना है official channel यहां लिखा हुआ है इसके उपर में कर दिया है उसके बाद दोस्तो नीचे इडिट का option है इस पर एक बार click कर देना है तो देख सकते हैं डाउनलोड हो रहा है चलिए फिर से edit पर हम click करते हैं तो दोस्तो कुछ इस तरह interface खुल जाएगा यहां दो दो पिक्सर लगाने का option है दो फोटो हम लगा देते हैं चलिए इस पर click करते हैं एक बार कोई एक अच्छा वाला पर क्लिक करना है फिर यहां क्लिक करना है फिर कोई एक फोटो लगा देना है चलिए दूसरा फोटो भी लगा दिया है उसके बाद यहां यहां एक्सपोर्ट पर क्लिक उपर यहां क्लिक कर दिना है दोस्तों देख सकते हैं फाइनली मेरा वीडियो बनके तैयार हो गया है दोस्तों चलिए इसको एक बर प्ले करके देखते हैं तो दोस्तों देख सकते हैं इस तरह आपका वीडियो बनके तैयार हो जाएगा तो इस देख सकते हैं इस एप्लिकेशन का यहां वाटर मार्क आ जाता है तो इसको अगर हम हटाना चाहते हैं दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना होगा काइन मास्टर को ओपन करना होगा चल बीच वाले आइकन पर पलस वाला जो आइकन है इस पर क्लिक कर देना है उसके बाद बीच वाला पर क्लिक करना है 9, 16 इस पर क्लिक करना है इसके बाद दोस्तों उस वीडियो को ले ले लिएना है जो वीडियो हम अभी create किये फोक ओब वीडियो से उस एप्लिकेशन से जो create किया उसको ले लेना है चलिए हम ले लेते हैं उस वीडियो को तो देख सकते हैं फाइनली वो वीडियो मेरा आ चुका है उसके बाद दोस्तों वीडियो की layer पर click करना है उसके बाद इस वाला icon पर click करना है उसके बाद थोड़ा इसको इस तरह जूम कर देना है देख सकते हैं दोस्तों उसका watermark जो है उसको थोड़ा हटा देना है इस तरह और इसको equal पर click कर देना है चलिए एक बाद प्ले करके देखते हैं देख सकते हैं दोस्तों फाइनली वीडियो मेरा creative हो गया है दोस्तों उसके बाद इसको export कर देना है export कर देना है चलिए export पर click कर दे कुछ इस तरह export हो जाएगा दोस्तों उसके बाद दोस्तों आप अपना account TikTok account अपने दोस्तों के साथ इसको share कर सकते हैं दोस्तों तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आ गया होगा दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजगा अगर मेरे चैनल में नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी बजा दीजगा चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में